हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Gear terminology के बारे में, spur gear के नॉमेनक्लेचर के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Gear module, root clearance, backlash, ये सब क्या होता है और इसे कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके ये वीडियो भी देख सकते हैं। इस पे मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से डायग्राम बना करके आपको समझाया है, बहुत ही आसान तरीके से, जिससे आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
930
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए-नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये है spur gear के दो टीथ मैंने लिए हैं। मैंने ये डायग्राम अपने हाथों से बनाई है ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ, है ना। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे spur gear है ये, जिसके दो टीथ को मैंने लिया है। अब सबसे पहले मैं आपको ये समझाता हूँ कि देखिए, ये वाला जो पोर्शन होता है टीथ का, इसे कहा जाता है टॉप लैंड, क्योंकि ये टॉप पर है टीथ के, इसीलिए इसे टॉप लैंड कहा जाता है। और ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसे बॉटम लैंड कहा जाता है, है ना, क्योंकि ये बॉटम पे है, रूट्स के पास है, बॉटम पे है, इसलिए इसे बॉटम लैंड कहा जाता है। टीथ की जो चौड़ाई है उसे फेस विड्थ कहा जाता है। अब देखिए, आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, जो यहाँ पर नीचे रूट से एक सर्कल क्रॉस होती है, है ना, यहाँ पर से एक सर्कल ये वाला जो आपको दिख रहा है, ये है इसका Deddendum Circle, ठीक है। सबसे नीचे वाला जो सर्कल होता है वो Deddendum Circle होता है। और इसी तरह से सबसे ऊपर, यानी कि अगर हम एक्सटर्नल सर्कमफेरेंस को देखें Gear के, तो सबसे टॉप से जो सर्कल गुजरती है उसे Addendum Circle कहा जाता है। और इन दोनों सर्कल के सेंटर के करीब से एक सर्कल गुजरती है जिसे कि पिच सर्कल कहा जाता है। और उसी सर्कल के अराउंड जो डायमीटर होता है उसे Pitch circle diameter कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैंने एक वर्ड यूज़ किया है सेंटर के करीब। सेंटर के करीब से ये मतलब है कि जो सेंटर होगा Addendum और Deddendum Circle का, उससे थोड़ा सा ऊपर से गुजरती है ये, है ना, उस सेंटर से थोड़े से ऊपर से। अगर मैं बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाना चाहूँ तो जैसे कि जो हमारा spur gear है, जहाँ से टूथ स्टार्ट होते हैं रूट से, बॉटम से एक सर्कल अगर हम मार्क करेंगे तो वो आपका Deddendum Circle होगा। और उस टिथ के सबसे टॉप से जो सर्कल क्रॉस होगा, यानी कि जो एक्सटर्नल डायमीटर होगा, वही आपका Addendum Circle बनाएगा। और उसके सेंटर के पास से जो गुजरेगा उसे आप Pitch circle diameter कहेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये जो मार्किंग है कुछ इस तरह से मार्किंग होती है Spur Gear में, और ये Pitch circle diameter की ही मार्किंग है। और इसी तरह से सेम Deddendum Circle की भी मार्किंग होती है गियर्स में। अब बहुत ही ज़रूरी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, Addendum Circle से लेकर के Pitch circle का जो डिस्टेंस होगा, वर्टिकल डिस्टेंस होगा, उसे ही Addendum कहा जाता है, ठीक है। और Addendum ही मॉड्यूल है, यानी कि one addendum is equal to one module. Addendum और मॉड्यूल दोनों सेम होता है, इक्वल होता है। और अपने पिछले वीडियो में मैंने प्रैक्टिकल वीडियो में यही आपको समझाया था कि आप मेजरिंग टेप से या किसी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से डायरेक्ट मेजर कर सकते हैं Pitch circle diameter से लेकर के टीथ के टॉप तक का पोर्शन, तो आपके Gear का मॉड्यूल निकल जाएगा। मॉड्यूल कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला भी होता है और वो होता है module is equal to pitch circle diameter in M M divided by number of teeth. यानी कि अगर Spur Gear में आपको मॉड्यूल निकालना है तो आप उसके Pitch circle diameter को एम एम में लिख दीजिए और जितने भी नंबर ऑफ टीथ है उसमें उसको आप डिवाइड कर दीजिए, तो जो वैल्यू एम एम में आएगी वो आपकी मॉड्यूल होगी। अब बात कर लेते हैं Deddendum की। तो Pitch circle diameter से लेकर के जो नीचे Deddendum Circle है उसके बीच का जो वर्टिकल डिस्टेंस होता है उसे Deddendum कहा जाता है। अब हम बात करते हैं Addendum और Deddendum के बीच क्या रिलेशन है, ठीक है। तो जो Deddendum होता है वो बड़ा होता है Addendum से। तो यहाँ पर जो हमारा Deddendum है, Deddendum is equal to one point one five seven addendum, या फिर इसे one point one five seven module भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम साइड से देखें, है ना, तो यहाँ पर जहाँ से Pitch circle diameter है, जो Pitch circle diameter गुजरा है, है ना, ये वाला जो पोर्शन है सामने का, उसके ऊपर का जो हिस्सा है Addendum वाला पोर्शन है, उसे फेस कहा जाता है, जबकि उससे नीचे वाला जो हिस्सा है उसे फ्लैंक कहा जाता है। अब हम बात कर लेते हैं Pitch point की। तो Pitch point क्या होता है? जब दो Gear आपस में मैश में होते हैं, है ना, कांटेक्ट में जब आते हैं, मैश में होते हैं, तो जो कॉन्टैक्ट पॉइंट होता है Pitch circle, मतलब पहले Gear का Pitch circle और दूसरे Gear का Pitch circle जो है वो सेम पॉइंट पे टच होता है, दोनों उसी पॉइंट को Pitch point कहा जाता है। It is a point where the two pitch circle of the mating gear touches each other, यानी कि दोनों Gear के Pitch circle जो है वो एक पॉइंट पर जहां पर कांटेक्ट में आते हैं, टच में आते हैं, उस पॉइंट को Pitch point कहा जाता है। अब बात करते हैं हम Pressure angle की। तो आखिर Pressure angle क्या होता है? अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो it is the angle between the common normal at a point of contact tangent at a pitch point. यानी कि अगर हम पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पर एक कॉमन नॉर्मल खींचें, है ना, और जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है वहाँ पर एक टेंजेंट खींचें Pitch point पर, तो उनके बीच का जो एंगल होगा उसे ही Pressure angle कहा जाता है। तो अब अगर हम बात करें स्टैंडर्ड वैल्यू की, तो Pressure angle का जो स्टैंडर्ड वैल्यू होता है spur gear के लिए वो फोर्टीन एंड हाफ डिग्री होता है, या फिर ट्वेंटी डिग्री होता है, या फिर ट्वेंटी फाइव डिग्री होता है। ये तीन वैल्यू होती है Pressure angle की। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।